कि यह देखना एक बार चल रहा होगा सेशन के नहीं क्योंकि इंटरनेट का मुझे लग रहा है कोई प्रॉब्लम है एक मेर टुकेगा येस वियर लाइब नाओ यही सिर्फ स्टेट के केस में आई थी वहाँ पर ही वो उतने ही लिमिटेट सीट थी और वहीं आप जा सकते थे पूरे देश बर का ऑप्शन वहाँ नहीं था तो यह बहुत ही अपने आप में खुश करने वाली नियूज है सीटेट के साथ साथ के के विस की विकिंसी आपके सामने आ चुकी है और यह बहुत सारे लोगों के लिए यह majority के लिए once in a lifetime opportunity जैसा रहेगा क्योंकि पता नहीं है अगली बार चुनाव कब आए अगली बार विकिंसी कब आए पत्र कहेंगे तो यह चीज जो है official यह अभी नियूस पेपर ही किसी ने लीक किया है जो लोग print में जाता होगा महां से कहीं से लीक हुआ है तो उस case में यह online आएगा official website पे पांच तारिक से तो पहले पहले आ जाएगा क्योंकि इसमें कुछ-कुछ जरूरी बाते हैं कि कब तक paper हो सकता है क्या बहुत सारी बाते हैं जो हमारे दिमाग में चल रही है इस पे बाद में आएंगे पहले .nic.in के द्वारा के विसकी vacancies में जो आज तक कभी नहीं आई मुश्किल से ढाय तीन चार तक भी टच नहीं हो पाती थी है ना तो ये साड़े 6,000 vacancies है प्राइमरी टीचर की इसके अलावा अगर हम बात करें TGT post के लिए भी 3,300 vacancy हैं PGT के लिए 14,000 vacancy है music और बाकी सब को म आपकी non-teaching को अभी के लिए side रख देते हैं तो 2022-23 मतलब ये 22 में notification आ गया है एक तरह से मान सकते हैं और 23 में आपके हाथ में नौकरी प्लस exam प्लस interview सारी प्रक्रिया 20 में निपट जाएगी KVS प्रक्रिया थोड़ी तेज रखता है जब भी आपका notification आता है पिछला record अग क्या है exam ले लिया जाता है और फिर आगे की प्रक्रिया शुरू हो जाती है इस बार लेकिन थोड़ा सा समय मुझे लगता है कि personally लग सकता है उस पे आएंगे अभी exam जो है वो online हो गया है इस notice के according के paper जो है वो computer based test होगा जैसे आपका CTAT होता है तो हम कहेंगे कि exam pattern क्या है इ दीरे-दीरे सारे exam online जाने ही है तो यह क्या हो गया? exam pattern में सबसे पहली बात हमें यह बता है कि paper online देना है दूसरी बात pattern बदलने की पूरी-पूरी संभावना है अगर हम देखें तो 2016 के बाद 18 के time पर pattern बदला था फिर अभी बदलेगा ही क्योंकि इतने time से vacancy आई नहीं है और पर से online mode भी है तो let's see negative marking as such KBS में रही नहीं है कभी तो कम chances नहीं के negative marking आए बट देख लेंगे वो तो हम 5 तारिक से पता लगी जाएगा क्योंकि 5 तारिक से क्या है आपका 5 December से यह जो form filling है आपकी website पर वो शुरू हो जाएगी केंद्र विद्या लेकी तो सारा जो भी detailed notification वो तब आ जाएगा और हम share भी कर लेंगे उसमें एक एक detail मिल जाएगी हमें बाकी जो उम्मीद है वो यह है कि यह 3 December से लेकरके 9 December के बीच में यह जो आपका employment newspaper है यह बाहर आ जाएगा क्योंकि इस पर date भी इन्होंने डाली हुए कि employment news 3 से 9 December के बीच में क्योंकि सबता हमे एक ही बार आता है यह newspaper तो उस case में 5 से पहले पहले तो इसमें news आए ही जाएगी वो भी एक चीज है और 5 से तो आप apply कर पाएंगे चलिए फटा-फट से समझते हैं syllabus के बारे में तो syllabus और pattern दोनों ही change होने की पूरी-पूरी संभावना है लेकिन कुछ basic topics जैसे हिंदी हिंद तक का score आपका रहता ही है तो हिंदी हुई English हुई GA है या GS है अगर हम maths का थोड़ा पोर्शन बात कर रहे है पिछली बार जेनल साइन्स को GA में बहुत डाला था तो वो हम देखेंगे पेड़गोजी निश्यत ही आएगी TGT में तो पिछली बार 50 नंबर की पेड़गोजी एच की बात की जगा उसी के बाद आप आगे सोचिए का क्या करना है लेकिन पढ़ा ही अपनी जारी रखिये तब तक हिंदी इंगलिश बहुत बढ़िया से करिये पेड़गोजी क्योंकि 20 नमर में भी आएगी तब भी पढ़नी है और ऐसा कोई पेपर नहीं है टीचन का जिसमें पेड़गोजी आए ना तो वो उसको भी पढ़ते रहे ना साथ साथ बात रही एज की तो एज रिलेक्सेशन के वेस में जैनरली 10 साल का मिलता है फीमेल्स को तो वो मिलना ही चाहिए बाकी फिर भी 5 तारिक तक का इंतजार करेंगे ठीक है पिर टीस वर्ष रहती ह फिर उसके बाद उसी तरह से आपकी TGT के लिए भी इसमें तो तीस वर्ष ही रहती है लेकिन देखते हैं इसके लिए भी हम इंतजार करेंगे फाइनल नोटिफिकेशन का वही exact बात हमें बता पाएगा B.A.D. candidates apply कर पाएंगे के नहीं तो बिलकुल K.V.S. ने पहले भी कहा था के भाई कर सकते हैं येस लेकिन इसमें बस एक छोटी सी चीज़ है जो special petition डली हुई है Supreme Court of India में अगर वहां से जो final decision है भी आया नहीं है क्योंकि जो BSTC कह लिजे, DLA कह लिजे, BTC कह लिजे, जो 2 year क PIT में क्यों लाया जाए या क्यों नहीं लाया जाए तो इसके लिजे, Supreme Court में हमारे petition एक चल रही है इसका जब भी judgment आएगा, तो judgment तो आपको YouTube के माध्यम से, Internet के माध्यम से पता लगी जाएगा, कब आएगा ये किसी को नहीं पता, December में आए, January में आए, बट आपको form भर द तो, अब subject combination का भी पता नहीं है हमें, पता लग जाएगा पांच तारिक तक, ठीक, seated appearing वाले allowed हैं के नहीं, इसके बारे में इन्होंने इस notice में कोई भी चर्चा नहीं की है, पहले ऐसा एक बार हुआ था कि इन्होंने देने दिया था exam seated appearing वालों को, role number या application number वगेरा का तो, यह हमें नहीं बता, इसके लिए हमें पांच तारिक तक इंजार करना पड़ेगा, probably हो, probably नहीं हो, be it first year और second year वाले apply कर सकते हैं या नहीं, जैसे CTET में कर पा रहे हैं, या appearing वाले, तो कोई भी ऐसा exam नहीं है, जिससे नौकरी मिलती हो teaching में, और वो appearing में भर सकें आप, है ना, तो सिर्फ आप TET qualify कर सकते हैं, appearing में, आप नौकरी के लिए apply नहीं कर सकते, आपको form भरने से पहले एक, आपकी पास सारी degree, diploma, सब कुछ होना चाहिए, आपकी result आचुका होना चाहिए, ठीक है ना, वो change हो जाएगा मुहमद आशिक, चलिए, अब बढ़ते हैं, आग लोगों के बीच में, जोनोंने लगातार महनत की है, और जोनोंने अभी भी महनत नहीं की है, तो यह 3-4 महिने आप देखते हैं, जैसे D-plus विवगरा कि मैं इंटर्व्यूस भी लेती हूं, तो पता लगता है, जोनोंने अंत में महनत की है काफी, कुछ महिनों में भी, वो पहली बारे की paper online है, और इतनी सारी vacancies है, इतने सारे candidates के लिए चीज़ें करानी होंगी, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा समय ज़्यादा भी लग सकता है, तो 4-6 महिने, फिर भी आप 4 महिने तो max मान के चलिए, और 6 मिल जाएं तो बहुत ही अच्छी बात है, तो यह करके पढ़िए, कि जो basic concepts हैं, previous year papers हैं, वो सब हो जाएं, और जैसे ही syllabus announce होता है, तो आपके हाथ में चीज़ें हो, तो यह कुछ-कुछ सवाल थे आपके, जो आज दोपहर से ही, क्योंकि मैं आज available नहीं थी, मतलब दिन भर से ही पहले, मदर के साथ कहीं जाना था, फिर office थ कहानी यह है भी, कि एक newspaper है, जो leak किया है किसी ने, बट हाँ, इसकी authenticity होती है, क्योंकि पहले भी other exams में भी ऐसा रहा है, कि जब यह employment newspaper में news आ जाती है, या उससे पहले हमारे पास आ जाती है, तो वो eventually छपनी ही है paper में, और अब जादा दिन है भी नहीं, तीन से चार दिन ही ह ST की 481, EWS को जो category है, economically weaker section, उनकी 641, तो total मिला करके 6,000 vacancy, ठीक है न, यह VH और OH में 97 और 96 है, हमें पता यह 5 तारिक से form भरना है, 26 तारिक तक form भरना है, हम apply कर पाएंगे, और अभी focus seated पर ही रखिये, हम भी रखेंगे, जब आएगा KVS practice भी होगी, batches भी आएंगे, ही सारे teachers, एक से एक बढ़िया teachers है, चाहे ओडिट फ्लैसिबी की बात करें, KVS की बात करें, तो वो सारी चीज़े बात की हैं, अभी तो focus अपना, seatative बना के रखिये, जब सारा कुछ detailed notification आ जाएगा, तब हम उस पर चर्चा करेंगे, वो ठीक हो जाएगा, धन्यवाद, अगर आप कोई problem नहीं है, उससे धन्यवाद, कोई भी address अगर आप ने दिया है, वो हो जाएगा verify, अगर आप वहाँ रहते हैं, तो हो जाएगा, या कोई और भी रहता है, ठीक है ना, चलिए, तो ये एक छोटी से बाक्ति, अगर आप देखना चाहें, आप PGT की भी, जो post graduate teacher होते हैं टेलिग्राम चैनल पर, TGT यानि ट्रेंड graduate teachers के लिए भी, आपकी कितनी vacancies हैं, 3160, ये भी बहुत बड़ी मात्रा में vacancies हैं, और कई बार तो, let's see कि मतलब क्या रहता है pattern, अभी इस पे ज़्यादा बाते नहीं करते हैं, बस हाँ, ये information, ये news ही अपने आप में बहुत ही ज और तीन जैसा कि ये कह रहे हैं, नोटिस में, बाहर की countries में भी हैं, तो एक central government की job है, जिसमें सारी security से लेके हैं, और बहुत equality education, teachers भी बहुत professionally trained रहते हैं, तो उस चीज के लिए आप बिल्कुल तयारी कीजे, ये बहुत अच्छा लक्षय हो सकता है, कि आप अभी इतनी सार teachers अपने तरीके से काम करेंगे, और भी जो भी हो सकता होगा, वो बिल्कुल करेंगे, ये छोटी सी information थी, hopefully आप इस चीज से घबराएंगे नहीं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, कि आ गई है विकेंसी, इस चीज को लेकर के positive रहेंगे और इंतजार करेंगे, कि final जो seat at वालों के बारे में बात है, वो क्या रहती है, और ये information शेर कर दीजगा उन लोगों के साथ, जो लोग इंतजार कर रहे थे, जिनका बाकी चीज़ें complete हैं, और वो तैयारी भी करनी शुरू कर चुके हैं, या आप अब कर देंगे शुरू, कुछ लोग पहले से final notification आएगा, तो career will pay final batch भी आजाएगा, तो अगर इसके अलावा अब आपका कोई doubt है, तो एक बार आप पूछ लीज़ें, तो आज हम फिर छुटी करेंगे, यही एक छोटी सी बात है, जो आज हमें करनी है